Thank you आप सबका। I think अब पैनल डिस्कशन हम uh, शुरू करते हैं। डॉक्टर संजय ट्रैफिक में अटके हैं तो नहीं आ पा रहे हैं और डॉक्टर फजल I think कोई इमरजेंसी में है। डॉक्टर शाहजी uh, हमारे रेडियोलॉजिस्ट हैं जसलोक में, uh, जिन्होंने काफ़ी सारे बच्चों का यहाँ इंटरवेंशन किया है, uh, वो आपसे बात करेंगे। जैसे मैंने कहा, बिल्कुल न झिझक प्रश्न पूछिए जो मन में है। काफ़ी सारे प्रश्नों के उत्तर आपको हमारे टॉक्स में मिल गए होंगे, बट काफ़ी सारे प्रश्न ऐसे होंगे जो आपके मन में हैं और आप हिचक रहे हैं पूछने के लिए, प्लीज़ पूछिए। Doctor Varun, I will call you on behalf of as a paediatrician. Doctor Varun Jaslok में पीडियाट्रिशियन हैं और वो भी uh, आपके जो भी बच्चों को रिलेटेड जनरल क्वेश्चंस हैं उसके बारे में uh, सवाल uh, का आपको उत्तर देंगे। डॉक्टर भावे, आप आ जाइए प्लीज़। डॉक्टर भावे को आपने ऑलरेडी सुना है। डॉक्टर भावे हमारे हीमेटोलॉजिस्ट हैं लीलावती हॉस्पिटल में और और कई सारे हॉस्पिटल्स में हैं, लीलावती हॉस्पिटल में हैं। और अगर और कुछ लिवर हिसाब से पूछना है तो आप मुझसे भी पूछ सकते हैं, मैं भी यहाँ होंगी। तो मैं आप चाहती हूँ कि आप अपना प्रश्न उत्तर करना शुरू करें। यस, या यहाँ।
Good evening. Uh, I'm Maitri from DNA newspaper, and uh, my question is to all the doctors. Uh, one is, uh, it's, it, बहुत कॉमनली यहाँ पे जाना गया कि Budd-Chiari syndrome से जो भी पीड़ित हैं उनका डायग्नोसिस हमेशा से लेट होता है, या तो फिर उनका मिसडायग्नोसिस हो गया एज अ टीबी और अ जॉन्डिस। तो ये, uh, ये क्यों होता है? That's one thing I want to know. And secondly, I came a little late, so, uh, uh, why is it, is the, is the syndrome very expensive to deal with, and, uh, if the medicines etc. are expensive, then you just let us know about the economic aspect of it.
Uh, uh, one question is कि लेट क्यों होता है? I think I'll answer that and what our experience has been. First of all, Budd-Chiari is a rare disease. So any rare disease, uh, whenever a patient goes to a pediatrician, I think जैसे किसी ने बताया कि एक बच्चा गया, पेट uh, उसका बड़ा था तो डॉक्टर ने बोला कि गैस है, क्योंकि uh, कोई भी Budd-Chiari के बारे में पहले नहीं सोचेगा क्योंकि वो रेयर बीमारी है, इतनी कॉमन नहीं है।
Uh, तो I think that is a cause. And I think थोड़ा, uh, नॉर्मली जब पेट, पेट में पानी होता है और, uh, सोनोग्राफी के लिए जाते हैं तो एक जो अच्छा रेडियोलॉजिस्ट है उसे देखना चाहिए कि ये पानी का कारण क्या है। और जैसे मैंने अपने पहले टॉक में कहा, प्रॉब्ली you missed it, कि हिपैटिक वेन्स जो होती हैं, जो ब्लॉक होती हैं, उनकी तरफ भी एक नज़र डालनी चाहिए जब, अ, सोनोग्राफी करते हैं। और कई बार हमने देखा है कि सोनोग्राफी पे ये नहीं देखा जाता और ये मिस हो जाता है। So I think it is a little lack of awareness, uh, about this condition जिससे ये मिस होता है। और, uh, in fact I must confess कि, uh, मिस्टर गोदवानी जिन्होंने लास्ट में बात की, इनका, uh, काफ़ी सारे टेस्ट हो चुके थे इंक्लूडिंग सीटी स्कैन वगैरह, लेकिन इनका Budd-Chiari डायग्नोज नहीं हुआ था। तो कई बार टेस्ट होते हैं मगर वो फिर भी पिकअप नहीं होता है। तो एक तो पहला प्रॉब्लम ये है कि डॉक्टर के दिमाग में ही नहीं आती है बात कि Budd-Chiari हो सकता है। Budd-Chiari के लिए हम जब भेजते भी हैं तो शायद एक्सपर्टीज़ इतनी अच्छी नहीं है कई जगह पे कि वो Budd-Chiari का डाउट होने के बावजूद भी सोनोग्राफी या सीटी स्कैन पे डायग्नोज नहीं होता है। और इनके केस में एक्चुअली ये हुआ था कि, अ, प्रॉब्लम हो रहा था और इनका डायग्नोज, अ, Budd-Chiari का जब इनका ट्रांसप्लांट हुआ और लिवर निकाला गया तब Budd-Chiari का डायग्नोसिस हुआ और फिर हमें, हमें ऑफकोर्स उन्हें उस हिसाब से ट्रीटमेंट करना पड़ा। तो ये एक प्रॉब्लम होता है। Doctor Varun, you want to add कि वाई पीडियाट्रिशियंस, uh, जनरली बच्चे तो पीडियाट्रिशियन के पास जाते हैं, बट जैसे मैंने बताया कि Budd-Chiari can affect a 4 month old also and a 70 year old also, but why often वो मिस क्यों होता है एंड पीडियाट्रिशियंस क्या करते हैं इसके बारे में जब कोई बच्चा आता है तो आपका क्या?
Yes ma'am. डॉक्टर्स ज़्यादातर वही डाय-, डिजीज़ डायग्नोज करते हैं जो उन्होंने कभी देखा हो। तो एज अ, अ, पीडियाट्रिशियन जो टर्शरी केयर सेंटर में काम नहीं किया हुआ है और जो ज़्यादातर ओपीडी प्रैक्टिस में जैसे निमोनिया डील कर रहे हैं, डायरिया डील कर रहे हैं, तो इस तरह जो रेयर केसेस है उनके सामने नहीं आते, तो उनको डायग्नोज करना मुश्किल होता है। अपने, अ, कंट्री में ट्यूबरक्लोसिस इतना कॉमन है कि हम लोग हर चीज़ उसी से रिलेट करते हैं और हर चीज़ का कारण ट्यूबरक्लोसिस या मलेरिया, अ, अ, को रिस्पॉन्सिबल ठहराते हैं। तो ये सब रेयर बीमारियां कई बार मिस हो जाती हैं। तो डॉक्टर्स का अवेयरनेस ज़्यादा ज़रूरी है आप लोग के अवेयरनेस से कि Budd-Chiari do exist and, uh, काफ़ी बच्चों को इसमें जैसे ज-, जसलोक में ही देखा जाए तो काफ़ी 50 से 60 बच्चे फॉलो अप कर रहे हैं। तो हर एक सेंटर्स में या हर एक डिस्ट्रिक्ट में इस तरह के बच्चे ड-, Budd-Chiari से इफेक्ट हो रहे हैं, लेकिन उनका नंबर कम है, इसीलिए डॉक्टर्स उसको डायग्नोज नहीं कर पाते हैं। तो इम्पोर्टेंस है कि हमें जब, अ, ट्यूबरक्लोसिस भी डायग्नोज कर रहे हैं तो हमें डॉक्टर्स को क्वेश्चन करना होगा कि ट्यूबरक्लोसिस का क्या, क्या उनको उसका कीटाणु मिला है, क्या कोई टेस्ट पॉजिटिव आई है, क्या एक्सरे में कुछ अपने को बलगम की जांच में कुछ आया है, या पेट की तपास में पानी में कुछ टीबी कीटाणु आए हैं। बिना कुछ, अ, एविडेंस के ट्रीटमेंट हमें भी एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए एज अ पेरेंट। तो और कोई डायग्नोसिस होता है डिस्कस करना चाहिए, तो डॉक्टर भी सोचेगा कि हाँ हमें आगे और कुछ इन्वेस्टिगेशन कराना है। कई बार इन्वेस्टिगेशंस कॉस्टली होते हैं तो हर एक लेवल पे नहीं हो पाता है, तो उसके लिए प्रॉपर मेडिकल कॉलेज में फिर उस तरह की फैसिलिटी भी होनी चाहिए हर एक मेडिकल कॉलेज में कि ये सारी टेस्ट हो सके। जैसे, अ, डॉपलर का प्रॉपर टेस्ट होना चाहिए, फिर हमने सीटी स्कैन की बात की है, एमआरआई की बात की है, एंड फाइनली जाके वीनोग्राम की फैसिलिटी होनी चाहिए। तो ये सारी फैसिलिटी अगर हर एक मेडिकल कॉलेज में रहेगी तो फिर आपको अपने डिस्ट्रिक्ट से जसलोक हॉस्पिटल आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपका डायग्नोसिस वहीं पे हो सक-, हो सकता है। तो बहुत जगह लैक ऑफ इन्वेस्टिगेशंस है एंड प्लस इन्वेस्टिगेशन नहीं करवा पाते हैं तो डॉक्टर उतना डायग्नोज नहीं कर पाते हैं, तो डॉक्टर को भी इस डिजीज़ के बारे में जानकारी नहीं होती है। तो दोनों तरफ से थोड़ा बहुत रहता है। एंड तीसरा है कि आप लोग को अवेयरनेस होनी चाहिए कि अगर कोई लीवर की बीमारी लग रही है तो हम लोग, अ, गूगल सर्च करते हैं तो लीवर वाले फाउंडेशन जो साइट है उसमें चेक करें कि उसमें क्या हेल्पलाइन नंबर दी गया, दिया गया है, तो वहाँ से पता करके आप ईमेल के ज़रिए आप, अ, अपने बच्चे के सारे रिपोर्ट्स भेज सकते हैं और फिर आपको एक्सपर्ट जो है उसको देख करके चाहिए तो आपको एक लिस्ट ऑफ डिफरेंशियल दे सकते हैं या फिर आपके डॉक्टर से डिस्कस कर सकते हैं। तो उस तरह का टेलीकम्युनिकेशन भी अगर रहेगा सिस्टम तो उसमें भी, अ, बेहतर डायग्नोसिस दिया जा सकता है ऐसे रेयर केसेस में।
या जैसे उसने बताया, this is very important point. एक तो टीबी, यू नो एवरीथिंग हमारे देश में जो हम जिसका एक्सप्लेनेशन नहीं दे पा रहे हैं हम टीबी बोलते हैं उसे, और जो फ्लूइड निकाला जाता है उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स टीबी जैसे होते हैं, तो ऑफन वो टीबी से मिक्सअप हो जाता है। So that is number one. And I think finally sonography भी होती है, सीटी स्कैन भी होता है, बट अगर वो फोकस्ड नहीं हो, मतलब अगर डॉक्टर को ही नहीं पता है कि क्या देखना है, कई बार it is a incompetence of actually the test being done, क्योंकि इन सब में जिनका भी सबने रिलेट किया, they went to the best hospitals, they have had all the test done, but the person who is doing the test is not focusing. And sim-, and we face, face it day to day. At Jaslok also we face it day to day. It's not that इस हॉस्पिटल में ये खराब है, यहाँ नहीं हो रहा, वहाँ, it happens everywhere. कि अगर कोई सोनोलॉजिस्ट है, वो दो घंटे में पचास सोनोग्राफी कर रहा है, तो he will not be able to do justice. जितना टाइम हमें देना चाहिए, इवन अगर हम कोई पेशेंट के साथ बैठे हैं हिस्ट्री ले रहे हैं, अगर हम टाइम नहीं बिताएंगे, हिस्ट्री ठीक से नहीं लेंगे तो डायग्नोसिस नहीं होने वाला है। सिमिलरली अगर सोनोग्राफी दो सेकंड में हो जाए, दो मिनट में हो जाए, पचास पेशेंट की लाइन लगी है तो things get missed. And this is our experience that it is often missed on, uh, tests. So which is not actually a problem from the patient viewpoint, it is our problem.
How, how is the test conducted? Is it a blood test or is it a
Uh, the test, actually the non-invasive test is a Doppler test. It is a type of a sonography where we look at the blood flow in the liver. So, uh, it is a te-, uh, it's a type of sonography. So it's a totally non-invasive test. Shaji, you want to add something about why? Doctor Shaji हमारे रेडियोलॉजिस्ट हैं, ये डॉपलर नहीं करते, so I am not, uh, ये इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिस्ट हैं, uh, at Jaslok. So, uh, maybe he can, uh, tell us कि क्यों ये मिस होता है सोनोग्राफी पे कई बार।
जनरली, um, आप एक बच्चे को या एडल्ट को लिवर डिसीज के लिए सोनोग्राफी लिवर एडवाइस करते हैं तो सोनोलॉजिस्ट डॉपलर नहीं करते हैं, तो अनलेस वो डॉपलर स्पेसिफिकली किया नहीं है तभी हम वो मिस हो सकता है, तो ये एक रीज़न है। लेकिन, um, जैसे डॉक्टर अमन अग्रवाल ने बताया, कोई भी सोनोग्राफी या डॉपलर हो उनके लिए टाइम डेडिकेट करना पड़ता है, और जैसे भी क्लिनिकल सस्पिशन होता है स्पेसिफिकली बच्चेरी हो सकता है, वो केसेस में डेफिनेटली सोनोग्राफी विथ डॉपलर करना चाहिए, स्पेशली वो सस्पिशन है तो। But I don't think it is practically possible in a high volume center to do Doppler for all the patients, unless there is a suspicion.
Doctor, what is the difference between means we as general patients do not know the difference between sonography 2D and Doppler. Because usually, uh, during pregnancy, uh, KD is advised for 2D and Doppler. Because in my case, uh, my wife had done 2D also and Doppler also. Because when my baby was 4 months and this Budd-Chiari was detected, the first question was, Arey, pregnancy ke waqt ye detect nahi hua tha kya? So, do doctors do this UVCR 2D test or?
जे-, जैसे मैंने आपको बताया, जहाँ, जहाँ पे क्लिनिकल सस्पिशन होता है एटलीस्ट वो केसेस में, अ, एज अ डॉक्टर स्पेसिफिकली बताना चाहिए, डॉपलर भी करना चाहिए।
देखो, व्हेनेवर वी सेंड टेस्ट के लिए हम भेजते हैं, जैसे हम लिखते हैं सोनोग्राफी एब्डोमेन, हम लिखते हैं कि ये हमारे मन में डाउट है, this is the possible diagnosis. Of course there are some very good radiologist जहाँ हम नहीं लिखते हैं, हमने भी उसके बारे में सोचा नहीं है, बट वो आगे से डायग्नोज करते हैं और हमें फ़ोन करके बताते हैं अरे मुझे ये लग रहा है, ऐसा भी होता है। But yes, the primary thing is from the person जो टेस्ट के लिए भेज रहा है, उसे क्लियरली लिखना चाहिए कि सोनोग्राफी एब्डोमेन किस लिए कर रहे हैं। एंड आई थिंक अगर वो लिखा जाए या वो कहा जाए तो फिर यील्ड भी बेटर है।
Also, how does the syndrome get triggered? You said that this might happen in a baby as young as, uh, you know, a few months old to someone who's an adult. And, uh, so does it get triggered acutely? How, how does it happen?
Uh, yeah, so basically हमने देखा है कि बच्चों में, uh, usually, like we published a paper on Budd-Chiari, our experience, so we saw that 50% बच्चों में especially, uh, there is a dehydrating event. मतलब बच्चे को ऑलरेडी जेनेटिक टेंडेंसी है, ब्लड थिक है, क्लॉट होने की टेंडेंसी है, मगर बच्चे को डायरिया हुआ या वॉमिटिंग हुआ या फीवर हुआ, वो डिहाइड्रेट हो गया तो ब्लड क्लॉट हो गया और वो, अ, जो वेन्स हैं वो ब्लॉक हो गई। सो यूजुअली डिहाइड्रेटिंग इवेंट हम देखते हैं बच्चों में, अ, जिससे के बाद वो पेट में पानी भरना शुरू होता है। So in a child it is usually genetic, in an adult, uh, it is related. Maybe, uh, uh, Abhay would be in a, Doctor Abhay who's from Lilavati, he'll be in a better position to say कि myelofibrosis एक condition होती है which is the commonest cause of Budd-Chiari in adults. So maybe you could, uh, enlighten us on that.
Um, <clears throat> I don't think that there is too much data on this yet as such to analyze it so much. But, um, myelofibrosis एक कंडीशन है जहाँ पर हड्डियों के अंदर रेशम जैसे धागे आ जाते हैं और जो नॉर्मल जगह होनी चाहिए नॉर्मल सेल्स के लिए उसके बजाय ये फाइबर्स आ जाते हैं। तो अच्छे वाले सेल्स को एक तो मौका नहीं मिलता है बढ़ने का, नंबर टू उनको बाहर भेजा जाता है खून की नलियों में। और ये जो फाइबर्स, ये जो धागे हैं वो अलग अलग जगह पे, जगह पे जाते हैं, जैसे लिवर है, स्प्लीन है, और ऐसे में खून गाढ़ा हो जाता है और वो क्लॉट होता है। दुविधा ये है कि ये क्लॉट सिर्फ हेपेटिक वेन में क्यों होता है, तो वो कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप अभी भी नहीं मालूम। पर जैसे मैंने कहा था मेरे, अ, डिस्कशन में कि जैक टू नाम का एक म्यूटेशन है, यानी कि जैनस काइनेज, ये एक, ये एक प्रोटीन है जो खून बनाने को एक तरह से प्रोत्साहित करता है। कभी-कभी इसमें कोई, अ, तब्दीली हो जाती है, प्रोटीन में कुछ तब्दीली हो जाती है जिसके वजह से ये कुछ हद तक ज़्यादा ही प्रोत्साहित करता है और गलत चीज़ों को प्रोत्साहित करता है। ऐसे में खून की गांठ हो सकती है। पर वो कॉज इफेक्ट रिलेशन पूरा क्लियर नहीं है अभी तक, पर देखा गया है कि incidence is higher, Budd Chiari syndrome is higher in prothrombotic states, especially malignant states in the older patients. And there are some, uh, proteins also, protein C, protein S, she has alluded to it. Protein C, protein S, antithrombin 3, ये नेचुरल एंटीकोएगुलेंट है, नेचुरल पुलिसमैन है ब्लड में, ताकि खून को सही हद तक पतला रखे। अ, उनकी कमी की वजह से खून गाढ़ा हो सकता है, खून की गांठ हो सकती है। पर दोबारा मैं कहूँगा, मुझे ये नहीं मालूम कि किसी में खून की गांठ ब्रेन में होती है, किसी को किडनी में होता है, किसी को लिवर में होता है। इसकी जांच नहीं हुई है कि अलग जगह ऐसे क्या है वेन्स में कि एक पेशेंट में कहीं और क्लॉट होता है, दूसरे में कहीं और। उस level तक हम लोग नहीं गए।
What is the, what is the incidence in the children and adults?
I don't think we have incidents in the country. No, I don't th-, think we have those figures.
But, but generally, we could we extrapolate?
I don't think so.
I don't think we can.
You know, you, you need to have a large cohort of patients to be diagnosed in the same method in order to for give you something called as incidence and prevalence. So it's extremely hard.
But even in the world around, any anything at all to say?
No, I just don't want to quote any figure. I am not aware of whether there are specific incidents.
So how many centers are there in India which take care of Budd-Chiari?
I would say that, um, any large center, uh, tertiary care hospital, uh, would take care. Uh, there would be, there would be, uh, doctors there who would be kind of competent to take care. But fa-, uh, facilities like interventional radiology, like, is not there in, I mean, I must say that when we started, uh, Doctor Shaji, then there was another couple of doctors. Even in now in the city, there are not many interventional radiologists who would do it. So I think maybe max 5, 7. How many, uh, Shaji, you think in the city?
In Mumbai, maybe. In Mumbai, maybe there are uh, 4 or 5 who can do good work.
Yeah, so it's, it's that is in the city like Mumbai. So, I mean, in the beginning we were having patients from, uh, we have quite a few patients coming from Delhi also. I mean, so we actually must say that this was started a few years back and, uh, very few centers were doing it. In fact, when we published this paper of radiological intervention in children, that was the first paper in the world, uh, on intervention in children. There was no experience at all on this. And बाहर abroad क्या होता है कि जो भी बच्चा, एक तो Budd-Chiari doesn't seem to be very common abroad. It seems to be more common in developing countries. That's one. That's one thing which has been very well documented. And the other thing is abroad, I think if anybody gets diagnosed as Budd-Chiari, they go for transplant. Transplant is much easier there. Uh, some places the government and the insurance companies are giving money. So they directly go for transplant, which is, I think, not really right. It should not be the first option unless it's really needed. Huh.
Doctor, तुम्हाला वारफारिनबद्दल विचारायचं की वारफारिन तुम्ही म्हणाल की लाईफ लॉंग घ्यावं लागेल, पण मग त्याचे काही साईड इफेक्ट्स मुलीच्या बॉडीवर होऊ शकतात का, किंवा as she is growing up काही पुढे प्रॉब्लेम येऊ शकतात का वारफारिन?
uh, सहसा वॉरफरिन फार चांगलं, म्हणजे त्याचे साईड इफेक्ट्स फार जास्त नाही आहेत. एक आहे ब्लिडिंग, रक्तस्राव. तर रक्त पातळ करण्यासाठी ते औषध असल्यामुळे कधी-कधी जर ते त्याचं नियंत्रण राहिलं, राहिलं नाही, दोन आणि तीनच्या ऐवजी तीनहून जास्त झालं तर मग, अ, रक्तस्राव होण्याची शक्यता जास्त असते. तो एक प्रॉब्लेम वॉरफरिनचा आहे. बाकीचे काही माझ्या पेशंटने म्हटलंय की त्यांना केस गळतात, आता किती लोकांना ते मला माहीत नाही.
एकदा झालेलं आमच्या म्हणजे पूर्ण गुंताच्या असे बाहेर पूर्ण पडलेले.
हो, मी हो, मी असं ऐकलंय आणि पण मी वाचलं ह्याच्याबद्दल.
या.
आमच्या पुस्तकात तरी असं काही म्हटलं नाही, पण आता खूप लोकं म्हणाल्यानंतर असं वाटतं की एखाद्या वेळेस काहीतरी कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप असावा.
त्याच्या दातावर काय फरक फरक पडतो का वारफारिन आणि कशाबद्दल मुलांच्या?
अम, नाही, डायरेक्ट रिलेशन नाही आहे काही, पण अ, लहान वयोगटात मी वाचलेलं नाही आहे, एखादं त्याच्यामध्ये होऊ शकतं.
कारण रिसेंटली सहा महिन्यापूर्वी ना तिचे पूर्ण केस असे गळत होते.
प्रेग्नन्सीमध्ये तो प्रेग्नन्सीमध्ये तुम्हाला माहिती आहे की आम्ही नाही म्हणतो.
ओके.
प्रेग्नन्सी असताना आम्ही कोणत्याही अ, बाईला, स्त्रीला सांगत नाही की तुम्ही वॉरफरिन घ्या.
ओके.
तर जे लोक वाल्वमुळे वॉरफरिन घेत आहेत त्यांचा एक हा मो-, मोठा प्रॉब्लेम आहे. तर आम्हाला कधी कधी ते वॉरफरिन बंद करून हेपरिनवर ठेवायला लागतं, असं काहीतरी करायला लागतं.
ओके.
त्यावेळेला जेव्हा, अ, मूल आत आहे अजून आईच्या, त्या एम्ब्रिओजेनेसिसच्या वेळेला वॉरफरिनचा इफेक्ट येऊ शकतो बॉडीमध्ये, तर ते वेगळं.
हं, हं. पण आता नाही.
पण नाहीतर अशी मुलं जी आहेत ती घेतात, त्याच्यामुळे फार जास्त दुष्परिणाम तरी मी बघितला नाही आहे.
म्हणजे मेन्स्ट्रुएशन सायकल वगैरे नंतर काही इफेक्ट नाही ना त्याचा, म्हणजे त्याच्या ग्रोथवर?
आमचे जे ॲडल्ट पेशंट्स वाल्वचे, जास्त करून मी ॲडल्ट पेशंट्सना बघतो ज्यांचा वाल्व आहे, अम, ते आता तीस वर्ष झाली असेल त्यांना गोळ्या घेऊन, कारण की मेकॅनिकल वाल्व्स पहिले घालायचे, त्याच्यामध्ये फक्त वॉरफरिन कामास येतं.
ओके. ओके.
तर तीस वर्ष पस्तीस वर्ष ते वॉरफरिन घेत आहेत, तर त्यांना काही झालेलं नाही आहे. तर त्यांच्याकडनं आपण शिकू शकतो की वॉरफरिन ह्याच्याने दुष्परिणाम जास्त नाही आहे, पण ब्लिडिंगचा प्रॉब्लेम आहे आणि quality of life, quality of life.
फक्त I N R regular I N R check करावं लागतं.
तुम्ही लोकं काय म्हणजे कसं करता, I N R कसं करता तुम्ही? प्रिक, फिंगर प्रिकनी करता की ब्लड देत द्यायला?
ठीक. नाही, ब्लड टेस्ट नाही अजूनपर्यंत.
ते
मॅडमनी सजेस्ट केलेलं आम्हाला इन्स्ट्रुमेंट, पण आता ते बघायला पाहिजे कारण
बघा तुम्ही, कारण की ते बच्चूकडनं ते ब्लड घेणं ते ना कोणाला आवडत नाही.
हो, हो, हो.
ते finger prick is much easier.
हो.
जरा तुम्हाला विचार करायला लागेल त्याच्याबद्दल.
हो, कारण आम्ही आत्ता वारफारिन गेल्या तीन वर्ष चालू आहे आणि त्याच्या अगोदर पाच वर्ष ॲस्परिन आणि क्लोपिडोग्रेल होती, ते पाच वर्ष होते तिला.
नाही, हा एक चांगला पॉईंट आहे. And, uh, should I continue Marathi और Hindi is be better?
I think Hindi.
Hindi? Hindi. तो एक्चुअली इन्होंने बहुत अच्छा पॉइंट निकाला है और, uh, एज हेमेटोलॉजिस्ट, मैं ब्लड स्पेशलिस्ट हूँ, तो एज हेमेटोलॉजिस्ट वो मेरे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैंने पहले नहीं लाया। पहले, uh, एस्पिरिन और क्लोपिडोग्रेल नाम के दो गोलियां हैं जो प्लेटलेट्स को, अम, नाकाम करती हैं। पर ये जो प्रॉब्लम है, जैसे डॉक्टर आभा नागराल ने दिखाया है उनके बहुत ही अच्छे डायग्राम में, कि ये वेन का प्रॉब्लम है, आर्टरी का नहीं है। तो जब आपके कोई रिश्तेदार हार्ट के वजह से कोई प्रॉब्लम होता है तो उनको एस्पिरिन क्लोपिडोग्रेल दिया जाता है, क्योंकि आर्टरी का क्लॉट अलग है और वेन का क्लॉट अलग है। तो आर्टरी के क्लॉट के लिए जो षड्यंत्र मचाया है वो है प्लेटलेट ने, तो प्लेटलेट के खिलाफ दवाई देना बहुत ज़रूरी होती है। पर वेन में जो क्लॉट होता है वो क्लॉट करने वाला कोएगुलेशन प्रोटीन है, प्लेट, एंटी प्लेटलेट्स का कोई असर नहीं है। तो ये एंटी प्लेटलेट्स हम लोग कहते हैं कि आप मत दो या मत लो।
वॉरफरिन सही गोली है। तो warfarin is the correct medicine for deep vein thrombosis. Hepatic vein या ब्रेन वेन, लंग वेन, कोई भी वेन, ये डीप वेन है, तो इसको डी वी टी यानी कि डीप, डीप वेनस थ्रोम्बोसिस होता है। तो अगर हेपेटिक वेन में हो गया तो hepatologist and gastroenterologist are involve, अगर ब्रेन में हुआ तो न्यूरोलॉजिस्ट आर इन्वॉल्व, लंग्स में हुआ तो pulmonologist are involve. So it depends upon where it gets involve. तो warfarin has to be given for venous thrombosis. Please do not accept your doctor giving aspirin या क्लोपिडोग्रेल और एस्पिरिन आपके लिए सही नहीं होगा।
जस्ट, डॉक्टर भावे, उससे आगे डिस्कशन, डॉक्टर संजय आए हैं, वो, uh, हमारे, सर्जन uh, है हमारी टीम में यहाँ। uh, तो डॉक्टर भावे, इशू ये है कि काफ़ी सारे बॉम्बे में तो ठीक है, मुंबई के शहर में या कोई बड़े शहर में, हमारा एक्सपीरियंस है कि जो छोटे, जैसे ये भुसावल से हैं या छोटे शहरों में लोग हैं और वहाँ उन्हें वॉरफरिन लेना है, हमारा ऐसा अनुभव है कि वहाँ आईएनआर मॉनिटरिंग भी जो रिजल्ट्स होते हैं वो रिलायबल नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या किया जाए? आपको इसका एक्सपीरियंस हमारे से ज़्यादा होगा।
और एक्सपीरियंस बहुत अच्छा भी नहीं है, <laughs> आपकी तरह ही प्रॉब्लम ही है वो। बट, uh, अपनी सोच क्या होनी चाहिए कि उस गांव को मुंबई बनाया जाए या उस गांव के लोगों को मुंबई में लाया जाए। मैं समझता हूँ कि उस गांव को भी मुंबई बनाओ, क्योंकि वहाँ से लोग नहीं आ सकते, इट्स टू एक्सपेंसिव। मैंने सोचा पिछले दो साल से कि हो सकता है ये मशीन जो है, जब हम लोग टेस्ट करते हैं उसमें वेरिएबल्स बहुत सारे होते हैं। कोई कलेक्ट करता है, सही तरह से कलेक्ट किया नहीं किया, अगर बच्चा बहुत रो रहा है तो फिर कलेक्शन भी सही नहीं होता है, उसको प्रो कोएगुलेंट स्टेट हो जाता है उसमें। जब आप ब्लड लेते हो और बच्चा ट्राई कर रहा है कि ब्लड न दे, टेस्ट रॉन्ग आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। फिर वो ब्लड लिया जाता है, उसको स्टोर किया जाता है, कब लैब में जाएगा, कब वो स्पिन करेगा, वो कब प्लाज्मा निकलेगा, कब वो लैब की मशीन में जाएगा, मशीन का रिएजेंट कब निकाला था, उसकी क्वालिटी कंट्रोल क्या है, मशीन काम कर रहा है नहीं कर रहा है, वो टेक्नीशियन से सही, सही तरह से उसमें, अ, अमाउंट डाला हुआ है कि नहीं, रिएजेंट का, सैंपल का। आप देख रहे हो कितने वेरिएबल्स हैं। जब इतने सारे वेरिएबल्स होंगे तब टेस्ट रॉन्ग आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। इसके लिए आईएनआर वेरिएबिलिटी बहुत है। तो पिछले दो साल से मैं भी सोच रहा हूँ कि हो सकता है ये जो मशीन है ये बहुत आसान है, इसमें वेरिएबल्स बहुत कम है। तो अगर रिएजेंट सही है अंदर और टेस्ट स्ट्रिप एक्सपायर्ड नहीं है तो एक सिंगल फिंगर प्रिक से, और बच्चे भी फिर हाँ कहते हैं, दे अलाउ फिंगर प्रिक से, दिस नॉट अ प्रॉब्लम। तो आई थिंक ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है अगर गवर्नमेंट ने या एनजीओज ने इनिशिएटिव लिया कि अगर ऐसे कोई टर्शरी हॉस्पिटल है या कम्युनिटी हेल्थ सर्विस है जहाँ पे ऐसे बच्चे आ सकते हैं ब्लड टेस्ट के लिए, बच्चे क्यों एडल्ट्स भी, this machine is not that expensive for, for a long term benefit.
For the long term. या तो आईएनआर टेस्ट का कितना कॉस्ट होता है normally?
So it can vary from, um, 90 rupees to 240 rupees. Why? Because INR का जो टेस्ट है, जो रिएजेंट है, वो रिएजेंट एक्चुअली जो रिएजेंट इस्तेमाल करना चाहिए, that should be Manhattan standard, as close to unity as possible, but that is very expensive, बहुत महंगा है, तो ज़्यादातर लैब्स इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो जो ISI, international sensitivity index का रिएजेंट जो होता है, वो जितना 1 के करीब हो अच्छा होगा। तो 1.1, 1.2, 1.3 तक एक्सेप्टेबल है। ज़्यादातर लैब्स 1.5, 1.6 इस्तेमाल करते हैं क्योंकि वो सस्ता है, क्योंकि लैब्स चाहते हैं कि हम लोग सस्ता रिएजेंट खरीदें और टेस्ट रिजल्ट में उनको प्रॉफिट मिल जाए। जो महंगा रिएजेंट खरीदता है उसका cost of test is higher, profit कम हो जाता है। उसने अगर खर्चा बढ़ाया है तो लोग कहीं और चले जाएंगे। ये रियलिटी है, this is the reality. So it's a problem. So depends upon the reagent, the cost varies. And then if you have a simple instrument which has a standard reagent in it, your vari-, सब वेरिएबल्स कम हो जाते हैं। फिर आप भी रैपिड, रिलायबल, रिप्रोड्यूसिबल, जो कोई भी मशीन का 3 आवर्स है, रैपिड, रिलायबल, रिप्रोड्यूसिबल आपको उस इंस्ट्रूमेंट से मिल जाएगा और आप घर पे कर सकते हो।
तो ये बिल्कुल जैसे ब्लड ग्लूकोज टेस्ट करते हैं वैसा ही टेस्ट है।
बिल्कुल, अभी हीमोग्लोबिन भी ऐसे ही टेस्ट होने वाला है।
ओके, हाँ,
Uh, uh, INR के टेस्ट के लिए how much quantity of blood is required? Because I'll just tell you an instance. Uh, my son was doing a treatment in KEM Hospital, Pune. Uh, under a single vein of just hardly 1 ml, they used to do P- INR, uh, CBC, uh, then your protein and all that. But here in Bombay, they take 3-4 veins separately for each of the tests, which is very painful for small children.
Yeah, why, why do I, why am I saying that this instrument is probably then better, especially in pediatrics, because the blood loss is less. But, um, you know, every instrument is designed on a particular amount of sample of patient's plasma. ये जो प्लाज्मा है उसको एंटीकोएगुलेट यानी कि पतला करना पड़ता है बाहर। तो आप सोचो कि ब्लड निकाला है, वो ब्लड अभी वैसे ही काम करेगा जैसे वो अपने अंदर काम कर रहा है। इसके लिए अपने को ब्लड को पतला रखना चाहिए। अगर ब्लड को बाहर निकाला तो वो गाढ़ा हो जाएगा, क्लॉट हो जाएगा। क्लॉट न होने के लिए हम लोग एक सैंपल वायल में एक एंटीकोएगुलेंट रखते हैं, तो वो एंटीकोएगुलेंट और ब्लड का एक रेशियो होना ज़रूरी है।
Okay.
वो रेशियो बदल गया तो आपका टेस्ट सिस्टम गलत, टेस्ट रिजल्ट गलत आएगा। अब जो क्वेश्चन आप पूछ रहे हैं, एडल्ट्स में हम लोग एक स्टैंडर्ड साइट्रेट ट्यूब इस्तेमाल करते हैं जहाँ पर एक fixed ratio 9 parts of blood 1 part of anticoagulant.
Okay.
Paediatrics में अगर हम लोगों ने 3 या 4 साल के बच्चों का हर 15 दिन में तीन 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 एम एल निकाला आप कहोगे तो कितना ब्लड निकल रहा है इसमें से, एक तरह से तो आप खून बढ़ाने की कोशिश करें, दूसरी तरह से ये बाहर जा रहा है।
Yes.
और अगर इसको हम लोग को हफ्ते में दो बार या तीन बार या हफ्ते में एक बार करना पड़ा तो ब्लड लॉस बहुत होता है। तो ऐसे में पीडियाट्रिक वाइल्स भी आते हैं। तो जो आप पहले कह रहे थे ना कि कोई बच्चा है जिसमें स्मॉल अमाउंट में पुणे में, So there are paediatric vials also.
Yes, Pune में, yeah.
तो जो फाइव इयर्स एंड लेस है उनमें अगर इंस्ट्रूमेंट कैलिब्रेटेड है तो we can test with those paediatric, uh, vials.
But, uh, hmm, hmm. But, uh, are then these hospital specific or what? Because I
No, you just, the, it has to be specific here. The lab has to agree to do it. Everything can be done.
because I've argued on these, uh, instances also, but they said नहीं हमारे यहाँ ऐसा ही होता है, आपको दे करना है तो यहाँ करो.
Yeah, because they must not be thinking what to do for pediatrics. See, it all depends upon what the hospital load is. If the pediatric load is less, they cannot justify an instrument.
Because, uh, even the named laboratory, Metropolis, does it this way.
Yeah, so everyone has their system. So when you start off, you say, I will collect blood for P T. See, all these people have a system in place. It's called Standard Operating Procedure, S O P.
Procedures, says.
And you should not break the S O P.
Okay.
So because it's a child, you should not break it. That is wrong. So if there is an S O P, you follow the S O P. But if the administration thinks that the S O P for a child can be different, so be it.
Different.
You're following S O P.
Uh,
Varun, uh, you want to comment on that? Blood बच्चों में आप कैसे कलेक्ट करते हैं normally, and as he said कि every time three, three C C from a four month old may be a big blood loss for the child.
hmm, hmm. That's true. Uh, जो सीबीसी करते हैं उसमें ईडीटीए जो होता है वो एंटीकोगुलेंट की तरह यूज़ करते हैं, और जो प्रोथ्रोम्बिन टाइम आईएनआर करते हैं उसमें सोडियम साइट्रेट होता है। तो जसलोक में भी जैसे सैंपल लेते हैं तो दो अलग वायल होगा, एक सोडियम साइट्रेट जो पीटी आईएनआर के लिए होगा, उसमें यूजुअली जो हमारे इधर भी सैंपल लेते हैं तो अराउंड 2.5 एम एल ब्लड लगता है, 2 एम एल के आसपास, और सीबीसी में 0.5 एम एल से भी काम चल जाता है। तो लगभग 2.5 एम एल से 3 एम एल ब्लड तो यूजुअली हमारे लेबोरेटरी में भी यूज़ होता है, उससे कम नहीं है। एंड जहाँ भी मैंने काम किया है अभी तक एम्स में भी, वहाँ पे भी अराउंड 2 एम एल ब्लड तो प्रोथ्रोम्बिन टाइम के लिए यूजुअली ज़्यादा लगता है। इसलिए न्यूबॉर्न्स में कई बार हम लोग प्रोथ्रोम्बिन टाइम नहीं करवाते बिकॉज 2 एम एल ब्लड उनके लिए ज़्यादा है। लेकिन अगर कोई 10 किलो का बच्चा है तो उसके बॉडी में समवेयर अराउंड अगर 700 से 800 एम एल ब्लड है तो उसको वो 2 एम एल इतना प्रॉब्लम नहीं होगा जितना, क्योंकि जनरली 72 डेज में सारा ये 700-800 एम एल ब्लड बदल जाता है।
hmm. Hmm. Wow.
तो पर डे के हिसाब से देखा जाए तो लगभग 10 एम एल ब्लड अपने बॉडी में, 10 से 12 एम एल ब्लड उस 10 किलो के बच्चे में नया बनते जाता है। तो 2-3 एम एल से फिर उतना नहीं फ़र्क पड़ेगा, बॉडी फिर वो एडजस्ट भी कर सकती है। बट सर ने जैसे कहा कि अगर ऑ-, ऑप्शन है तो मे बी हमें भी सोचना चाहिए कि अगर उस तरह का ऑप्शन है तो हम भी अपने लैब से बात करें कि अगर कम सैंपल में ब्लड टेस्ट हो सकता है तो वो बहुत अच्छा रहेगा।
Uh, my next.